साथ है।
Good morning students, it's Akash sir. Today we are going to start the chapter 8 of the uh, political science. So the we will study about the rural livelihoods. Rural livelihoods. Okay. So let's start. The topic is Kalpattu village. तो चल चलिए स्टार्ट करते हैं। कलपट्टू विलेज के बारे में देखते हैं। Kalpattu is a small village close to the sea coast in the Tamil Nadu. Kalpattu एक छोटा सा गांव है जो कि तमिलनाडु के तटवर्ती इलाके में, कोस्टल एरिया वो एरिया होता है जो समुद्र के पास होता है, ठीक है। कहीं भी अगर कोस्टल वर्ड दिखाई दे तो coastal means the area that is nearest to the sea, यानी समुद्र के पास का एरिया जो है वो कोस्टल एरिया कहते हैं। तो कोस्टल एरिया के पास कलपट्टू वो गांव था, ठीक है। एक स्मॉल विलेज की स्टोरी हम पढ़ने वाले हैं जो कि तमिलनाडु में पड़ता है। सेकेंड पॉइंट है इसका, to earn living people here here are engage in many economic activities, यानी अपना दैनिक जीवन यापन करने के लिए लोग जो है अलग-अलग इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ करते हैं। अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, इनको हिंदी में कहते हैं आर्थिक क्रियाकलाप। आर्थिक क्रियाकलाप। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में वो एक्टिविटीज़ आती हैं जिसमें हम कुछ अपना धन अर्जन करते हैं, है ना। वी अर्न मनी और कैपिटल, ठीक है। हम कुछ अपना धन या कुछ अपनी पैसा जो है अर्जित करते हैं जिसके द्वारा जो है हम अपना जीवन यापन करते हैं। तो कौन क्या क्या काम किया करते थे गांव के लोग? Some people here are involve in non agriculture activities. कुछ लोग जो है खेती में इन्वॉल्व थे और कुछ नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ किया करते थे। नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ जो खेती के अलावा और दूसरे काम होते हैं, such as making the utensils, यानी कि कुछ लोग बर्तन बनाते थे, ठीक है। यूटेंसिल माने बर्तन बनाते थे, पॉट्स माने आप जानते हो ना, कुम्हार उम्हार जो बनाते हैं, पॉट्स, ब्रिक्स माने ईंट बनाते थे, and baskets etcetera. Okay, now the second point is to earn a living some people also serve as the blacksmith. कुछ लोग अपना जीवन यापन करने के लिए जो है लोहार के काम के लिए, मतलब लोहार का जो काम होता है उस काम में जो है विलिप्त थे। कुछ लोग नर्स का काम किया करते थे, कुछ लोग वॉशरमैन थे, कुछ लोग वीवर्स थे, कुछ बार्बर थे, मतलब बाल काटते थे। ये सब जो है अपना पैसा अर्जन करने के लिए की जाने वाली इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं। कुछ लोग साइकिल मैकेनिक्स थे एंड मेनी मोर, और इसी तरह से अन्य लोग जो है इन्वॉल्व थे, ठीक है। तो आपको सिर्फ आज दो ही पॉइंट पढ़ने हैं और इन दोनों पॉइंट्स को जो है अच्छी तरह से नोट करना है। Thank you very much.